बिग बॉस के इस सीजन में हर हफते कुछ नया देखने को मिल रहा है। बिग बॉस के घर के अंदर एक और विस्सा लाया गया था जिसे रेड जोन नाम दिया गया था। कई बड़े कसक्त नियम बनाए जा सकते हैं और सिर्फ वोटिंग के अधार पर ही नहीं कई और चीजों के अधार पर भी कंटेस्टन्स जेल के अंदर या फिक काल कोट्री में जा सकते हैं। इसके अलावा खबरे ये भी आ रही हैं कि बिग बॉस के घर के अंदर कुछ और वाय कार्ड एंट्रीज आ सकती हैं। क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि बिग बॉस का जो शो है वो तीन मेहने तक चलता है और अभी बिग बॉस के घर के अंदर जितने कंटेस्टन्स मौजूद हैं उन में तीन मेहने काटना मेकर्स के लिए थोड़ा मुश्किल होगा। ऐसे में मेकर्स कुछ और कंटेस्टन्स को विग बॉस के घर के अंदर लाने वाले हैं जिनके साथ में घर वालों का आमना सामना होगा और कुछ कंटेस्टन्स को आउट कर दिया जाएगा जो मेकर्स की नजर में अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही हैं। इसके अलावा आपको आने वाले हफ्तों में कुछ और hard evictions देखने को मिल सकते हैं और कई ऐसे contestants घर से जा सकते हैं जो शायद आपके favorite हैं लेकिन voting के अधार पर नहीं सिर्फ task के अधार पर उन्हें घर से बाहर किया जा सकता है वेकर्स ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि show को अभी तक वो hype नहीं मिल पाई है जो कि पिछले सीजन में मिली थी जिस वज़े से अब contestants का आमना सामना कराये जाएगा और हारने वाले को सिधा घर भिजा जाएगा अब देखना ये हुगा कि Big Boss के घर में जो contestant मौझूद है उनमें से कौन-कौन survive कर पाते हैं और जो नई while card entries Big Boss के घर के अंदर आती हैं वो कितना अच्छा perform करती है वैसे आपको बता दें कि इस हफते no eviction week रखा गया है एक बार फिर यानि कि वीकेंड के वार पर एक बार फिर आपको कोई eviction देखने को नहीं मिलेगा आने वाले हफते में कुछ task कराए जाएंगे जिसके बाद आपको एक के बाद एक कई बड़े evictions देखने को मिल सकते हैं तो आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो comment करके ज़रूर बताएं और अगर आपके हमारे चैनल क्रिसकॉस इंडिया को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लेटिस अपडेट्स के लिए क्विटर, फेस्बूक, इंस्टर्राम पर फॉलो करना ना भूले